स्टूडेंट्स, ये हमारे पास NCERT exercise page number 70 पे प्रॉब्लम नंबर 2.30 है, ठीक है। तो इसमें पूछ क्या रहे हैं, explain giving reasons which of the following sets of quantum numbers are not possible, ठीक है, कि आपने रीजन के साथ एक्सप्लेन करना है कि कौन सा सेट ऑफ क्वांटम नंबर जो है वो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो हम वन बाय वन देखते हैं। फर्स्ट ए में क्या हो रहा है, ए में एन की वैल्यू जो है वो ज़ीरो है, ठीक है। तो हमने पहले ही एक बात की हुई है कि ऑब्वियसली हमारे पास जो ऑर्बिट है वो हमेशा ही वन से स्टार्ट होती है, वो कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकती है। तो ये वाली ऑर्बिटल जो है वो इस सेट के क्वांटम नंबर के विद रिस्पेक्ट पॉसिबल नहीं है। तो हम इसका रीजन क्या लिखेंगे, this set of quantum number is not possible, why, because n cannot be have zero value, ठीक है, कि हमारे पास जो n की वैल्यू है वो कभी भी जीरो नहीं होती है। डन। अब नेक्स्ट में क्या है, n की वैल्यू हमारे पास वन आ रही है, l की वैल्यू जीरो आ रही है, दैट्स ओके। सो ये क्या हो गया, ये हमारे पास वन एस हो जाएगा, ठीक है। अब L की वैल्यू ऑब्वियसली हमारे पास जो, अ, मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है वो minus L to plus L होता है, तो माइनस एल के केस में, अ, ये ज़ीरो ही है, ठीक है, एल, अ, तो ऑब्वियसली तो हम ये, अ, ऑर्बिटल जो है वो पॉसिबल कह सकते हैं, ठीक है। So this orbital is possible. Next में n इक्वल टू वन है, l इक्वल टू वन है। हमने एक रूल किया हुआ है कि n की वैल्यू जितनी आती है L की वैल्यू जो है ज़ीरो से लेके n माइनस वन तक आती है, ठीक है। तो इस केस में क्या हो रहा है कि n और L की वैल्यू दोनों सेम आ रही हैं, तो ये वाली जो सेट ऑफ क्वांटम नंबर है ये भी पॉसिबल नहीं है। So you can write not possible because for n equal to one L cannot be equal to 1 और equal to n, ठीक है, कि L जो है वो कभी भी, अ, n के इक्वल जो है नहीं आ सकता, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, D, n equal to 2 आ रहा है और L इक्वल टू 1 आ रहा है, ठीक है। तो 1 किस केस में आता है, फिर से हम, अ, वही वाला टेबल देखेंगे। L की वैल्यू अगर 0 1 2 3, तो ऑर्बिटल कौन सी आएगी, orbital will be S, P, D and F, ठीक है। अब हमारे पास D में क्या आ रहा है, 2 और 1 किस केस में आ रहा है, 1 के केस में आ रहा है, so it can be possible. 2 P आ रही है, ठीक है, तो D ऑर्बिटल जो है वो हमारे पास पॉसिबल है।
ठीक है, अब ई में क्या हो रहा है, ई में अगर हम देखें तो हमारे पास n की वैल्यू थ्री आ रही है और L की वैल्यू जो है वो भी थ्री आ रही है। दैट इज नॉट possible, क्योंकि अगर हमारे पास n की वैल्यू थ्री है तो L की वैल्यू हमेशा ही zero to n minus one होनी चाहिए। ठीक है, तो ये वाली पॉसिबल नहीं है। So you will write not possible because for n equal to three L cannot have value equal to three. ठीक है कि L की वैल्यू जो है वो n equal to थ्री के लिए थ्री नहीं हो सकती है। डन। अभी नेक्स्ट क्या है हमारे पास, next is n equal to three है और L की वैल्यू वन है। L की वैल्यू वन किस केस में आ रही है, P के केस में आ रही है, तो ये तो हमारे पास पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो P के केस में ये ऑर्बिटल कौन सी होगी, थ्री पी ऑर्बिटल होगी। तो definitely this orbital is possible, so you can write this orbital is possible.